हेलो एवरीवन, वैसे स्टूडेंट जो खासकर Aligarh Muslim University में 2025 में जिस भी कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हो गया है, आज हम इस वीडियो में खासकर आपके एडमिशन कार्ड, फिजिकल वेरिफिकेशन और वेटिंग लिस्ट के बारे में भी बात करेंगे और साथ ही क्लासेस के बारे में बात करेंगे। कई सारे अपडेट्स आ रखे हैं उसके बारे में, साथ ही आपके क्वेरीज भी बार बार आए हैं, हम उस क्वेरीज को भी इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। अगर आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो इस इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो लाइक कीजिए, फ़ायदा आपको होगा। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है और आपको सर्च कर लेना है एएमयू एग्जाम कंट्रोलर। जैसे ही सर्च करेंगे इस तरीके का आइकन दिखेगा, आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। जो भी स्टूडेंट सिलेक्शन ले चुके हैं एएमयू में या आने वाले टाइम में लेंगे, वो उनको मालूम है कि पहले काउंसलिंग पोर्टल पर जाकर पहले आपको अकाउंट अपना लॉगिन करना होगा। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद नॉर्मली जब आप लॉगिन कर रहे होते हैं तो आपको इस टाइप का डिटेल आता है। Then आपको ये थ्री लाइन पे जाना है। इसके बाद आपको एडमिशन वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही इस टाइप का जनरेट एडमिशन कार्ड का ऑप्शन आ जा रहा है। इस पर आपको क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करते हैं देखिए क्या आ रहा है। कह रहे हैं यहाँ पे parse error error one four one admission card shall be generated after hall allotment. इसका मतलब ये है कि जो भी स्टूडेंट ट्राई कर रहे हैं खासकर एडमिशन कार्ड को लेकर, तो वो एक मिस्टेक कर रहे हैं। वो यही कि अभी आपका एडमिशन कार्ड जनरेट नहीं हो पाएगा। वो तभी हो पाएगा जब तक आपको हॉल असाइन ना हो जाए, हॉल जब तक नहीं मिल जाए या हॉल का अलॉटमेंट जब तक नहीं हो जाए। नो, इसका ये भी मतलब नहीं है कि हॉल अलॉटमेंट का मतलब आपको हॉस्टल मिल जाए, आप हॉस्टल में रहना शुरू कर दें। सिंपली अगर हॉस्टल खाली रहेगा, वो हॉल खाली रहेगा, तो दो चीज़ें, या तो आपको हॉस्टल में रहने का मौका मिल जाएगा, वरना आपको हॉल असाइन कर दिया जाएगा। जब भी वो सीट्स खाली होगा उसमें तो आपको वो सीट्स मिल जाएगा, उस बिल्डिंग में या उस रूम में आपको रहने के लिए जगह मिल जाएगा। तो दो चीज़ें हैं। तो अभी क्या करना होगा, जिस भी कैंडिडेट्स का अभी एडमिशन हो रहा है, जिसका भी एएमयू में, तो वो क्या करेंगे, प्रोवोस्ट ऑफिस चले जाएंगे और प्रोवोस्ट ऑफिस जाने के बाद अपना हॉल के लिए एक एप्लीकेशन, एप्लीकेशन नहीं बल्कि जो आपका फीस स्लिप है अलॉन्ग विथ फ़ोटो और वहाँ पे कुछ बेसिक डिटेल मांगा जाएगा जो आपके पास ऑलरेडी होगा, वो सभी लेकर जाएंगे। यानी कि फ़ीस स्लिप के साथ पासपोर्ट साइज फ़ोटो लेकर जाएंगे और कहेंगे सर कि मेरा आ, मतलब हॉल को लेकर असाइन कर दीजिए। तो वो जो है आपको हॉल असाइन वो अपने साइड से वो करेंगे, तब जाकर आप एडमिशन कार्ड का जनरेट हो पाएगा। अब यहाँ पे दो चीज़ें होगा, एक तो वो कि हो सकता है कि आपको जो हॉल असाइन किया जाए वो डायरेक्ट आपको रूम भी मिल जाए, आप रहने के लिए भी मिल जाए, पर ऐसा भी हो सकता है कि आपको हॉल सिर्फ असाइन हो जाए, बाद में आपको रहने का मौका मिले। और ये क्यों होगा, क्योंकि वहाँ पे सीट्स डिपेंड करेगा। अगर सीट्स खाली रहेगा तो फिर इस सिचुएशन में आपको ऐसा हो सकता है। सीट्स खाली रहेंगे तो आपको हॉल मिल जाएगा, हॉल असाइन भी हो जाएगा, लेकिन हॉल असाइन ज़रूर होगा। हो सकता है सीट्स खाली ना हो तो नहीं मिले, स्टार्टिंग में बाहर रहना पड़े। तो एडमिशन कार्ड को लेकर जो चीज़ें था मैंने आपको क्लियरली समझा दिया।
अब इसके बाद नेक्स्ट बात करें तो अभी एम में अलग अलग डिपार्टमेंट अलग अलग कोर्सेज में कहीं ना कहीं खासकर क्लासेस को लेकर और हाउसेस को लेकर फॉर्मेलिटी जो स्टार्ट है। जैसे 11th वाले कैंडिडेट्स का जो है ये डिप्लोमा वालों का, इन लोगों का हॉस्टल का फॉर्मेलिटी जो स्टार्ट हो चुका है, खासकर गर्ल्स कैंडिडेट्स का, बॉयज़ का भी स्टार्ट हुआ है। एक बार आप एम जो भी, क्योंकि क्लास तो आपका स्टार्ट हो ही गया तो आप एक बार वहाँ पर जाके पता कीजिए। बाकी क्लासेस को लेकर बात करें तो ये स्कूलिंग का क्लास तो स्टार्ट हो ही चुका है। रहा सवाल BA BSc B com का, तो इनका भी फर्स्ट अगस्त से मोस्ट प्रोबेबली स्टार्ट होने वाला है। कुछ कुछ डिपार्टमेंट वाइज नोटिस आना शुरू हो गए हैं, जैसे लिंग्विस्टिक आया था, आर्ट्स का भी आया था। तो आप थोड़ा सा कनेक्टेड रहिए, और खासकर डिपार्टमेंट के वेबसाइट या फैकल्टी का वेबसाइट, यानी कि डिपार्टमेंट के वेबसाइट पर जाइए एएमयू का, या फैकल्टी के वेबसाइट पर जाइए और नोटिस एंड सर्कुलर का ऑप्शन होगा, उस पर जाकर रिसेंट में जो भी आए हैं क्लास को लेकर नोटिस, वो आपको वहाँ से मिल जाएगा। तो ये थोड़ा देख लीजिएगा। इन शॉर्ट मैंने बता दिया कि फर्स्ट अगस्त से कई सारे कोर्स का क्लास स्टार्ट हो रहा है, जैसे बीटेक वालों का भी जो है स्टार्ट हो रहे हैं, साथ ही आपका बीए वालों का भी हो रहा है, बीएससी और बाकी कोर्स का भी, स्कूलिंग का तो हो ही चुका है। तो एडमिशन कार्ड और क्लासेस को लेकर मैंने बता दिया आपको। अब एक बात और, कई लोगों का डाउट्स होगा खासकर फिजिकल रिपोर्टिंग को लेकर। तो देखिए अभी आपका कोई फिजिकल रिपोर्टिंग होने वाला नहीं है। पहले आपका क्लास स्टार्ट होगा एंड क्लास स्टार्ट होने के बाद जो है फिर एक नोटिस आएगा, सेपरेट नोटिस, उसके बाद ही आपका फिजिकल वेरिफिकेशन होगा। हाँ, उस फिजिकल वेरिफिकेशन में ये है कि आपके सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट होना चाहिए, और आज के डेट में किसी बहुत कम ऐसे स्टूडेंट है जिसके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, इसलिए फिजिकल वेरिफिकेशन मान कर रखिए कि एक से दो महीने के बाद होगा। समझे कि नहीं? फिजिकल वेरिफिकेशन का मतलब ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वो चेक होगा और वो एक से दो महीने के बाद भी हो सकता है, लेकिन तब तक के लिए आप अपने पास लेकर जाएंगे, रेडी रहेंगे, ठीक है। तो एक तो ये समझ में आया कि फिजिकल वेरिफिकेशन कब होगा, तो फिलहाल पहले आपके क्लासेस स्टार्ट होंगे, बाद में आपका फिजिकल वेरिफिकेशन होगा, नंबर एक ये। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो अब आपको घबराने की ज़रूरत ही नहीं है, पर आप सिंपल सी बात है, आप जाके क्लास करिए, क्लास कंटिन्यू करिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए, जो आपका गोल है, ड्रीम, उसको पूरा कीजिए। नेक्स्ट बात करें तो वेटिंग वाले को लेकर, अब जैसे इसमें वेटिंग वालों को लेकर यह है कि देखिए पहले जिसका भी क्लास स्टार्ट हो रहा है तो उसको तो ज्वाइन करनी है, वेटिंग वालों को अगर क्लियर हो रहा है तो उनको भी डायरेक्ट जाके क्लास ज्वाइन करना होगा। ये नहीं कि उन लोगों के लिए सेपरेट नोटिस आएगा तब जाके क्लास स्टार्ट ज्वाइन करेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। क्योंकि क्लास जैसे ही स्टार्ट होता है, आप चाहे वेटिंग में हो या सेलेक्टेड लिस्ट में हो, सबको क्लास जाके ज्वाइन करना है। नोटिस, क्योंकि नोटिस तो सबसे पहले आया है जो फर्स्ट लिस्ट में नाम है उनके हिसाब से, उसी के हिसाब से आ गया। लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर सेकंड लिस्ट में नाम आया, थर्ड लिस्ट में नाम है तो आप लोगों के लिए अलग से नोटिस आएगा तब जाके क्लास करेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। आपको डायरेक्ट जाके क्लास ज्वाइन करना होगा। बाकी ये है कि जिस हिसाब से इस बार लग रहा है अपग्रेडेशन के बारे में, तो अपग्रेडेशन में खासकर स्कूलिंग में तो बहुत चांस कम ही लग रहा है, क्योंकि जिस तरीके से मैं देख रहा हूँ कि आने वाले एक लिस्ट और आएगा, एक लिस्ट के बाद जो है मुश्किल से दो से तीन सीट्स और वैकेंट रहेगा। मतलब खासकर अगर हम eleventh B A B S sorry eleventh science arts and commerce और डिप्लोमा की बात करें तो आने वाले टाइम में एक लिस्ट और आएगा, मतलब टोटल तीन लिस्ट के अंदर ही देखिएगा कि सीट्स फुल हो जाएंगे। ऐसे ही सेम जो है आपके B A B S C B com में भी, बी कॉम में तो एकदम से कंप्लीट ही हो जाएगा, लेकिन BA BSc में मतलब प्रोबेबिलिटी हो सकता है कि चार लिस्ट तक जाए, यानी कि फॉर्म लिस्ट फोर तक जा सकता है, बाकी सीट्स फुल हो जाएंगे। बीटेक का भी फॉर्म लिस्ट फोर तक जा सकता है, लेकिन याद रखें फॉर्म लिस्ट फोर का मतलब ये कि मुश्किल से आठ से दस बच्चों का ही नाम रहेगा, क्योंकि जिस रेट से स्टूडेंट एडमिशन ले रहे हैं ज़्यादा लिस्ट नहीं आएगा, ये मैं कहना चाह रहा हूँ। सो नेक्स्ट बात करें तो इसको लेकर मैंने आपको क्लियरली समझा दिया। अब अगर इसके बाद बराबर अभी फ़िलहाल तो ये कि जो स्पोर्ट्स वाले जो स्टूडेंट है उनका ट्रायल चल रहा है, तो स्पोर्ट्स वाले ध्यान रखें, और क्योंकि ट्रायल के बेस पे आपका एडमिशन होना है। और रिसेंट में जो था मैंने आपको अपडेट दे दिया। इस बार अगर आपका एएमयू में सिलेक्शन नहीं हो पाया है तो नेक्स्ट ईयर के लिए हम आपको बहुत अच्छे से तैयार करने को तैयारी करा रहे हैं। हमारा बैच आज से स्टार्ट हो रहा है, खासकर बी ऑनर्स के लिए आज से स्टार्ट हो रहा है। बाकी eleven science arts and commerce and diploma के लिए भी विद इन अ वीक स्टार्ट हो जाएगा। तो जिस भी कैंडिडेट्स को ज्वाइन करना हो, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सअप नंबर है, आप व्हाट्सअप कर लीजिएगा, आपको डिटेल शेयर करके आज आपसे ही आप ज्वाइन कर लीजिए। नंबर है 7479457442। इस नंबर पर व्हाट्सअप कर लीजिए, कोर्स का डिटेल लीजिए और आज से बैच ज्वाइन कीजिए। बहुत काम का होगा, बेसिक से बहुत अच्छे से आपकी तैयारी कराई जाएगी, बेसिक से लेकर एडवांस तक, ताकि 25 में आपका जो ड्रीम यूनिवर्सिटी है एएमयू जामिया वो पूरा हो। Thank you.